तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। सो फाइनली आज के इस वीडियो में हम लोग Urdu grammar यानी कि urdu qawaid को पढ़ने वाले हैं और आप ये कह सकते हैं कि अब तक का सबसे इम्पॉर्टेंट वीडियो आज का ये है, क्योंकि urdu qawaid के सबसे इम्पॉर्टेंट टॉपिक को मैं यहाँ पर लिख दी हूँ। हर एक टॉपिक से आप लोगों के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं और कहाँ कहाँ से किस किस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ये हर एक चीज़ मैं आप लोगों को बताते हुए सारा टॉपिक कंप्लीट कराऊंगी। ये तो मैं नहीं जानती कि वीडियो कितना लंबा होगा, लेकिन हाँ इतना मैं ज़रूर जानती हूँ कि आज के इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आप लोगों के माइंड में ये सारा टॉपिक हंड्रेड परसेंट परफेक्टली जो है ना फिट हो जाने वाला है, ठीक है ना। एक भी टॉपिक से कंफ्यूजन नहीं रहेगा, इतना मैं आप लोगों को बता सकती हूँ। और ये सारा टॉपिक को पढ़ लेने के बाद, समझने के बाद, इस टॉपिक से किसी भी तरह का क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम में पूछा जाता है तो आप लोग छोड़ कर नहीं आएंगे, बल्कि हंड्रेड परसेंट करेक्ट बना कर आएंगे, ठीक है ना। तो इसी वजह से आज के इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर अंत तक पूरे लगन और मगन के साथ बिना स्किप किए वीडियो को देखिए और उसके बाद से हर एक टॉपिक को एकदम सिलसिलेवार तरीके से समझिए, आराम आराम से, धीरे धीरे, हौले हौले हम लोग समझेंगे और हर एक टॉपिक धीरे धीरे कंप्लीट होगा, ठीक है। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और स्टार्टिंग में ही मैं कहूँगी कि आप लोग वीडियो को लाइक ज़रूर करें और जितना ज़्यादा हो सके आप लोगों को शेयर करना है। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, हमारे वीडियोज़ को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि कॉन्सेप्ट हो या फिर ट्रिक्स हो, ट्रिकी और कॉन्सेप्ट वाली वीडियो हमेशा अपलोड होते रहता है और उसका नोटिफिकेशन आप तक टाइम टू टाइम पहुँचे, इस वजह से आप लोगों को मतलब देख लीजिए, मेक श्योर कि आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर रखे हो। अगर आप लोग पहले से ही चैनल को सब्सक्राइब करके रखे हुए हैं तो बस और कुछ नहीं करना है, वीडियो को लाइक करके जितना ज़्यादा हो सके शेयर करना है। और वैसे भी आप सभी लोगों का सबसे ज़्यादा प्यार और सपोर्ट तो Urdu grammar पर ही मिलता है, तो कोई दिक्कत नहीं है। आज का ये वीडियो भी Urdu grammar का है और इसको सबसे ज़्यादा आप लोगों को शेयर करना है, ठीक है। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देख सकते हैं मैं लंबा चौड़ा बोर्ड पर लिख दी हूँ, एक एक करके समझेंगे। इसका पीडीएफ भी टेलीग्राम पर अपलोड कर दिया जाएगा, हालांकि स्क्रीनशॉट लेने का भी मौका दूंगी मैं, जिस भी तरीके से हो सके आप लोग स्क्रीनशॉट लेकर रखें या फिर पीडीएफ लेकर रखें, जिस तरह से अपने पास कंटेंट रखें। ज़रूरी ये है कि उसका रिवीजन और उसका प्रैक्टिस होते रहना चाहिए, ठीक है। तो Gyapan academy official Telegram channel का नाम है, आप लोग सर्च करके भी ज्वाइन कर सकते हैं, नहीं तो उसका लिंक जो है ना इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी डाल दिया गया है, आप लोग लिंक पर क्लिक करके भी ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पर इसका आज के क्लास का पीडीएफ अपलोड कर दिया जाएगा, ठीक है। पीडीएफ लीजिए या फिर स्क्रीनशॉट लीजिए, उसका जिरॉक्स करवा कर मैं चाहती हूँ आप लोग रिवीजन या फिर रिवीजन करते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए, हाईलाइट और अंडरलाइन करके। ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप लोग प्रैक्टिस नहीं करेंगे, रिवीजन नहीं करेंगे तो फिर पढ़ कर क्या फ़ायदा, भूल जाना। पढ़ेंगे, समझेंगे और उसके बाद से भूल जाएंगे जब तक आप लोग रिवीजन नहीं करेंगे। तो रिवीजन करने से चीज़ें जो है ना परमानेंटली माइंड में फिट हो जाती हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके पहले वाले वीडियो में मैं आप लोगों को इस्म मारफा की किस्मों को पढ़ा दी थी। इस्म मारफा मतलब कि प्रॉपर नाउन, ठीक है। तो इस्म मारफा की सात किस्में थी, Ism alam, Ism zameer, Ism इशारा, Ism मौसूल, Ism मुज़ाफ़, Ism माहूद और Ism मुनादा। ठीक है, तो ये सातों किस्मों को मैं इसके पहले वाले वीडियो में पढ़ा चुकी हूँ। आज के इस वीडियो में हम लोग इस्म मारफ़ा की जो पहली किस्म है, पहला टाइप Ism alam, Ism alam के बारे में पढ़ने वाले हैं। Ism alam जिसके बारे में आप लोगों को बताई थी कि किसी शख्स के ख़ास नाम को कहते हैं, यानी कि इंसान, किसी व्यक्ति के ख़ास नाम को कहा जाता है Ism alam. और इस्म मारफ़ा कहते हैं चाहे वो किसी शख्स का ख़ास नाम हो, जगह का ख़ास नाम हो, किसी जानवर का नाम हो या फिर किसी भी चीज़ का ख़ास नाम इस्म मारफ़ा कहलाता है, लेकिन सिर्फ इंसान का ख़ास नाम Ism alam कहलाता है। ठीक है, तो यहाँ पर Ism alam आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अब Ism alam की पांच किस्में हैं, क्योंकि Ism alam किसी शख्स के ख़ास नाम को कहते हैं तो इसी वजह से Ism alam को पांच टाइप में डिवाइड किया गया है। पहला है Khitab, दूसरा है Laqab, तीसरा है Takhallus, चौथा है Kunniyat और पांचवा है Urf. एक एक करके समझते हैं, घबराने की ज़रूरत नहीं है, आराम आराम से समझेंगे। पहला जो टाइप है Ism alam की वो है Khitab. Khitab किसे कहते हैं? वह ख़ास नाम जो कि आप कोई अच्छा काम किए हैं, ठीक है, कोई आपकी खूबी या फिर कमाली के बदले सरकार की तरफ से दिया जाए, वो ख़ास नाम क्या कहलाता है? Khitab कहलाता है। यानी कि आप कोई अच्छा काम किए, आपकी खूबी और कमाली के बदले सरकार आपको एक ख़ास नाम दे दे, गवर्नमेंट की तरफ से आप लोगों को एक ख़ास नाम मिल जाए, तो उसी स्पेशल, उसी ख़ास नाम को हम लोग क्या कहते हैं? Khitab कहते हैं। जैसे कि पद्मश्री, आप लोग सुने होंगे उसको पद्मश्री का Khitab मिल गया, तो पद्मश्री ये क्या है? Khitab कहलाएगा, क्योंकि ये सरकार की तरफ से मिलता है। आप कोई अच्छा काम किए हैं आपकी खूबी या फिर कमाली के बदले, ठीक है, तो पद्मश्री क्या है? Khitab है। हालांकि पद्मश्री को एज अ सरनेम आप नहीं यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि याद कीजिए भारतीय संविधान, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 18 में कहा गया है कि आपको अगर कोई उपाधि दी जाती है तो उसको सरनेम में नहीं लगा सकते, अपने नाम में नहीं लगा सकते हैं। तो मान लीजिए मुझको, यानी कि muskaan mam को पद्मश्री का Khitab मिल गया, तो muskaan mam को पद्मश्री का Khitab मिल गया तो मैं अपने नाम के एज ए सरनेम नहीं यूज़ कर सकती, यानी कि नाम में पद्मश्री नहीं लगा सकती। ऐसे नहीं लगा सकती कि पद्मश्री muskaan mam या फिर muskaan mam पद्मश्री, ठीक है। मतलब कि मुझे अगर कोई उपाधि मिली है, कोई Khitab मिला है, तो उसको एज अ सरनेम मैं नहीं लगा सकती हूँ। ये आर्टिकल 18 में कहा गया है, तो ये सबसे इम्पॉर्टेंट बात है। तो पद्मश्री ये क्या है? Khitab है। उसी तरीके से शमसुल उलमा, राय बहादुर, ये सभी क्या है? Khitab है। और क्वेश्चन इसी तरीके से पूछा जाएगा कि मुंदरजा ज़ैल में से Khitab की पहचान करें, ठीक है। ऑप्शन ए में दे देगा बाबाए उर्दू, बी में दे देगा बुलबुल हिंद, सी में दे देगा इब्ने कासिम, ठीक है, और डी में दे देगा पद्मश्री। तो what is the right answer of this question? जी हाँ, Padmashri, option number D is the correct answer. Padmashri क्या है? Khitab है। उसी तरीके से शमसुल उलमा क्या है? Khitab है। राय बहादुर एक Khitab है, ठीक है। तो आई होप आप लोगों को Khitab समझ में आ गया होगा। अब दूसरा जो टाइप है वो है Laqab, ठीक है। Laqab उस ख़ास नाम को कहते हैं जो आवाम यानी कि जनता की तरफ से दिया जाए आपकी खूबी या फिर कमाली के बदले। मतलब कि आप कोई अच्छा काम किए तो आपकी खूबी या फिर कमाली के बदले अवाम यानी कि जनता की तरफ से एक जो ख़ास नाम दे दिया जाता है उसको कहते हैं हम लोग Laqab. जैसे कि बाबाए उर्दू, बुलबुल हिंद, मूसा कलीमुल्लाह, ये सब क्या है, Laqab है, याद रखिएगा। Khitab जो आपकी खूबी या फिर कमाली के बदले सरकार की तरफ से दिया जाए, और Laqab जो आपकी खूबी या फिर कमाली के बदले अवाम यानी कि जनता के तरफ से दिया जाए, लोगों की तरफ से दिया जाए, उसको कहते हैं Laqab. I hope आप लोगों को ये दोनों टॉपिक समझ में आ गया होगा। एक चीज़ आप लोग नोटिस कर रहे हैं कि Ism alam शख्स के ख़ास नाम को कहते हैं, यानी कि इंसान का ख़ास नाम Ism alam कहलाता है। तो ये सभी इंसान ही का ख़ास नाम है ना, यानी कि Khitab इंसान ही को दिया जाता है, यानी कि इंसान को ही एक ख़ास नाम दिया जाता है। उसी तरीके से Laqab ये भी इंसान ही को मतलब नाम दिया जाता है, ख़ास नाम। मतलब कि इसमें जितना भी आप लोग पढ़ेंगे वो सब इंसान का ख़ास नाम होगा, ठीक है, क्योंकि Ism alam इंसान के ख़ास नाम को ही कहते हैं, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं हम लोग Takhallus को समझते हैं। Takhallus जो है ना शायर हज़रात यूज़ करते हैं, यानी कि जब शायर शेर व शायरी लिखने के दौरान वो अपना एक ख़ास नाम लास्ट लाइन में यूज़ करता है, उसी एक ख़ास नाम को कहते हैं हम लोग Takhallus. जैसे कि मिर्ज़ा गालिब का Takhallus गालिब है, हालांकि मिर्ज़ा गालिब का रियल नेम है असदुल्लाह बेग खां, ठीक है, उनका Takhallus क्या है, गालिब, यानी कि वो अपने शेर व शायरी के लास्ट लाइन में जो एक ख़ास नाम यूज़ करते हैं वो है गालिब। अब आप लोग गालिब की गज़ल को पढ़ेंगे ना तो लास्ट लाइन में गालिब लिखा हुआ दिखाई देगा, सबसे लास्ट वाला शेर में। और लास्ट वाले शेर को क्या कहते हैं आप लोग ज़रा कमेंट बॉक्स में लिखकर बता दीजिएगा, ठीक है। गज़ल के पहले और आखिरी शेर को क्या कहते हैं ये मैं आप लोगों से क्वेश्चन पूछ रही हूँ और आप लोगों को कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है, ठीक है, क्योंकि आप लोगों को मैं बहुत बार बता चुकी हूँ। तो आखिरी शेर में जो है ना शायर हज़रात जो एक अपना एक ख़ास नाम यूज़ करते हैं उसी को क्या कहा जाता है, Takhallus. गालिब क्या यूज़ करते थे, गालिब, मिर्ज़ा गालिब जो है ना गालिब Takhallus यूज़ करते थे, यानी कि उनकी गज़ल को पढ़ेंगे तो लास्ट शेर में, लास्ट लाइन में गालिब लिखा हुआ देखने को मिलेगा। Takhallus से पता चलता है कि जो शेर व शायरी है किसके द्वारा लिखी गई है, ठीक है। अब गालिब की गज़ल को पढ़ेंगे तो लास्ट में गालिब लिखा हुआ मिलेगा, तो इससे पता चलता है कि हाँ ये जो गज़ल है गालिब के द्वारा लिखी गई है, ठीक है। उसी तरीके से मीर बबर अली अनीस का Takhallus है अनीस, यानी कि अपने शेर व शायरी के लास्ट लाइन में अपना एक ख़ास नाम अनीस यूज़ करते थे। उसी तरीके से मिर्ज़ा अल्ताफ़ हुसैन हाली का Takhallus हाली था, रासिख अज़ीमाबादी का रासिख, जोश मलीहाबादी का जोश, ठीक है, वली दखनी का वली। तो इस तरीके से बहुत सारे शायर हैं, हर एक शायर का अपना एक ख़ास Takhallus होता है, ठीक है। तो I hope आप लोगों को तीनों टॉपिक मतलब तीनों टाइप समझ में आ गया होगा। अब आगे बढ़ते हैं, चौथा जो टाइप है Ism alam की वो है Kunniyat. Kunniyat किसे कहते हैं? वह नाम जो आपका आपके अपने रिश्तेदारों से संबंध यानी कि रिश्ते को जाहिर करे, जैसे कि अबू, उम, इब्न, बिंत, यानी कि एक सिंपल सा ट्रिक मैं आप लोगों को बता दे रही हूँ Kunniyat को पहचानने का। Kunniyat जो भी होगा, यानी कि Kunniyat की पहचान करने के लिए ट्रिक ये है कि उस नाम के स्टार्टिंग में या तो अबू रहेगा, या तो उम रहेगा, या तो इब्न रहेगा, नहीं तो बिंत रहेगा, ठीक है। अबुल कासिम, उम कुलसुम, ठीक है, या फिर इब्न मरियम, आप लोग सुने होंगे, और उसके बाद से बिनते मान लीजिए मुबारक हो गया, ठीक है। तो क्या होगा, ये जितने भी मतलब नाम के स्टार्टिंग में अगर अबू, उम, इब्न, बिंत लगा हुआ है तो उसको आप लोगों को बिना सोचे समझे Kunniyat टिक कर देना है, क्योंकि क्वेश्चन इसी तरीके से पूछा जाता है कि मुंदरजा ज़ैल में से Kunniyat की पहचान करें। तो देख लीजिएगा चारों ऑप्शन में से कौन से ऑप्शन में, कौन से ऑप्शन के नाम में, लफ्ज़ में अबू लगा है, या फिर उम लगा होगा, या फिर इब्न लगा होगा, या फिर बिंत लगा होगा। अगर चारों में से कोई भी एक दिखाई देता है तो उसको धीरे से Kunniyat टिक कर देना है, ठीक है। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं, Urf. पांचवा जो टाइप है वो है Urf. Urf तो आप लोग जानते होंगे, बचपन से ही आपके घर वाले, आपके माता पिता जो है ना, आपके रियल नेम के अलावा एक अलग नाम से पुकारने लगते हैं, आपकी खूबी या फिर आपकी कमी के वजह से। मान लीजिए बचपन में कोई लड़की बहुत ज़्यादा खूबसूरत है तो उसको लोग गुड़िया गुड़िया कहकर पुकारने लगते हैं, हालांकि उसका रियल नेम अलग है, रियल नेम के अलावा उसको गुड़िया कहकर पुकारा जाने लगता है, ठीक है। तो गुड़िया हो गया उसका Takhallus, यहाँ तक कि Takhallus मैं बोल रही हूँ Urf, यानी कि वो जब बड़ी हो जाती है फिर भी उसको लोग गुड़िया पुकारते हैं, यानी कि उसका जो गुड़िया नाम है ना वो Urf हो गया, हालांकि उसका रियल नेम अलग है, रियल नेम के अलावा उसको लोग गुड़िया पुकारने लगे और वो बड़ी भी हो गई फिर भी उसको लोग गुड़िया पुकार रहे हैं, यानी कि गुड़िया जो है ना वो उस लड़की का Urf हो गया। तो Urf उसी नाम को कहते हैं जो असल यानी कि रियल नाम के अलावा बचपन से ही आपके अपने लोग जो है ना पुकारते आ रहे हों, ठीक है। तो गुड़िया हो गया, कल्लू हो गया, कोई बहुत ज़्यादा काला है बचपन से, मतलब बचपन में जब वो पैदा हुआ तो बहुत ज़्यादा काला होता है, ठीक है, तो उसको लोग कल्लू पुकारने लगते हैं, और जब बड़ा होता है फिर भी उसको लोग कल्लू ही पुकारते रह जाते हैं, हालांकि उसका रियल नेम अलग है। तो रियल नेम के अलावा उसको लोग क्या पुकारने लगे, कल्लू पुकारने लगे, तो कल्लू हो गया उसका Urf. हर इंसान का अपना एक अलग Urf होता है, हालांकि मेरा तो कोई Urf नहीं है। अगर आपका कोई Urf है, यानी कि बचपन से आपके रियल नाम के अलावा एक ख़ास नाम लेकर पुकारा जा रहा है आपको, तो ज़रा कमेंट बॉक्स में लिख कर बता दीजिएगा कि आपका Urf है क्या आखिर, ठीक है। उसी तरीके से छोटू, कोई छोटा है बचपन से ही तो उसको लोग छोटी छोटू छोटू पुकारने लगते हैं, हालांकि वो बड़ा भी हो जाता है फिर भी उसको छोटू छोटू ही पुकारा जाता है, उसका रियल नेम नहीं लिया जाता है। तो छोटू क्या हो गया, Urf हो गया। पप्पू हो गया, मिट्ठू हो गया, लंबू हो गया, मंगलू हो गया, ये सारा नाम जो है ना अक्सर गांव देहात में ही लिए जाते हैं, तो ये हो गया Urf, ठीक है। I hope आप लोगों को Ism alam के बारे में ये सारा जानकारी जो है ना अच्छे तरीके से पता चल गया होगा। ये जितना भी Ism alam के टाइप थे, पांच टाइप मैं आप लोगों को बता दी। Ism alam तो यहाँ पर फाइनली कंप्लीट हो गया। अब ज़रा थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं।
और इस्म मारफा की जो दूसरी किस्म है, दूसरा टाइप Ism zameer, उसके बारे में समझते हैं। ज़मीर का मतलब मैं आप लोगों को बताई थी प्रोनाउन, यानी कि सर्वनाम, जो नाम के बदले में यूज़ हो। मैं अपने नाम के जगह कौन सा लफ्ज़ यूज़ कर रही हूँ, मैं यूज़ कर रही हूँ, यानी कि हमारा कोई ना कोई नाम है, लेकिन मैं अपने नाम की जगह कौन सा लफ्ज़ यूज़ कर रही हूँ, मैं यूज़ कर रही हूँ। तो मैं ये लफ्ज़ क्या कहलाएगा, ज़मीर कहलाएगा। उसी तरीके से आप लोगों का कोई ना कोई नाम है, तो आप लोगों के नाम लेने के बजाय मैं आप लोगों को क्या बोल रही हूँ, आप लोग बोल रही हूँ। तो आप लोग ये जो लफ्ज़ है ये नाम के जगह यूज़ हो रहा है, तो आप लोग, तुम, मैं, वह, वह लोग, ये सारे लफ्ज़ क्या कहलाएंगे, Ism zameer कहलाएंगे, ठीक है। तो ज़मीर की भी यहाँ पर पांच किस्में मैं लिख दी हूँ। पहला है Zameer shakhsi, जिसको ज़मीर मुतलक भी कहा जाता है। तो जैसा कि नाम में ही है Zameer shakhsi, यानी कि जो ज़मीर किसी शख्स के जगह पर यूज़ हो उसको कहते हैं हम लोग Zameer shakhsi, यानी कि प्रोनाउन, ठीक है। ये तीन टाइप का होता है, Mutakallim, दूसरा है Hazir, यानी कि ज़मीर Mutakallim, ज़मीर Hazir और ज़मीर Gayeb, ये तीन टाइप का होता है। मतलब कि नाम के बदले में जो लफ्ज़ यूज़ होता है वो आप लोग तो समझ गए कि ज़मीर ज़मीर कहते हैं, लेकिन अगर बोलने वाला इंसान खुद ही के नाम की जगह जो लफ्ज़ यूज़ करे उसको कहते हैं Mutakallim. जैसे कि मैं अभी बोल रही हूँ तो मैं अपने नाम की जगह कौन सा लफ्ज़ यूज़ कर रही हूँ, मैं यूज़ कर रही हूँ, ठीक है। या फिर मैं यहाँ पर एक से ज़्यादा लोग होते तो मैं क्या बोलती, हम लोग, यानी कि हम लोग आपकी बातों को समझ रहे हैं, यानी कि यहाँ पर जितने भी लोग हैं उनका नाम लेने के बजाय मैं क्या बोलती, हम लोग बोलती। तो मैं, हम लोग, यानी कि ये बोलने वाले इस्तेमाल करते हैं खुद के लिए, मतलब बोलने वाले लोग जो है ना वो अपना नाम लेने के बजाय मैं, हम, हम सब या फिर हम लोग यूज़ करते हैं। तो बोलने वाला इंसान जो लफ्ज़ यूज़ करता है अपने नाम की जगह, उस लफ्ज़ को कहा जाता है Mutakallim. जैसे कि मैं, मैं अपना नाम लेने के बजाय क्या अपने आप को बोल रही हूँ, मैं, यानी कि मैं बोलने वाली हूँ और ख़ुद के नाम की जगह कौन सा लफ्ज़ यूज़ कर रही हूँ, मैं यूज़ कर रही हूँ, तो मैं क्या कहलाएगा, Mutakallim कहलाएगा, Mutakallim कहलाएगा। उसी तरीके से हम, हम लोग, हम सब, ये सब क्या है, Mutakallim है, जो कि बोलने वाला इंसान यानी कि फ़र्स्ट पर्सन जो है ना खुद के लिए इस्तेमाल करता है। Mutakallim को फ़र्स्ट पर्सन, Hazir को सेकंड पर्सन और Gayeb को थर्ड पर्सन कहा जाता है। आप लोग इंग्लिश में पढ़े होंगे, ठीक है। उसी तरीके से Hazir, Mutakallim तो हो गया जो फर्स्ट पर्सन है, यानी कि बोलने वाला जो अपने नाम की जगह लफ्ज़ यूज़ करता है उसको कहते हैं हम लोग Mutakallim, जैसे कि मैं, हम, हम लोग, हम सब। अब दूसरा है Hazir, यानी कि जो सुनने वाला है, जो हमारे सामने हाजिर है, उसके नाम की जगह मैं जो लफ्ज़ यूज़ करूँगी ना उसको कहा जाएगा Hazir. जैसे कि आप लोग अभी हमारी बात को सुन रहे हैं, आप लोग हाजिर हैं, ठीक है। तो मैं आप लोगों के नाम लेने के बजाय कौन सा लफ्ज़ यूज़ कर रही हूँ, आप लोग यूज़ कर रही हूँ। या तो मैं आप लोग बोलूँगी, या फिर मैं तुम लोग बोलूँगी, या फिर तुम कहूँगी, या फिर आप कहूँगी। तो तुम, आप, तुम लोग, आप लोग, ये सब नाम के बदले यूज़ होते हैं। जो सामने वाला व्यक्ति हाजिर होता है, जो सुन रहा होता है, उसके नाम के बदले यूज़ होते हैं। तो इस वजह से इसको क्या कहेंगे, Hazir कहेंगे। उसी तरीके से Gayeb, यानी कि जो व्यक्ति यहाँ पर मौजूद नहीं है, वो Gayeb है, जिसके बारे में बात की जाए उसके नाम की जगह जो लफ्ज़ यूज़ होता है उसको कहते हैं हम लोग Gayeb. जैसे कि कोई मान लीजिए सलीमा नाम की लड़की है, वो गिर गई, ठीक है, तो मैं सलीमा गिर गई बोलने के बजाय ये बोलूँ कि वह गिर गई, तो नाम की जगह क्या बोली मैं, वह गिर गई, यानी कि जो यहाँ पर मौजूद नहीं है, जो Gayeb है, जिसके बारे में बात की जा रही है, उसके नाम की जगह, सलीमा के नाम की जगह कौन सा लफ्ज़ यूज़ हो रहा है, वह यूज़ हो रहा है कि वह गिर गई। तो ये लफ्ज़, वह लफ्ज़ क्या कहलाएगा, Gayeb कहलाएगा। वह, वह लोग, वह सब, ये Gayeb शख्स के लिए लफ्ज़ यूज़ होता है, तो इसको कहेंगे हम लोग Gayeb, Zameer Gayeb. तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि Zameer shakhsi की तीन टाइप होती हैं, Mutakallim, Hazir और Gayeb, यानी कि ज़मीर Mutakallim, ज़मीर Hazir और ज़मीर Gayeb. ज़मीर Mutakallim को फर्स्ट पर्सन कहते हैं, एक बार फिर से रिवाइज़ कर दे रही हूँ, और ज़मीर Hazir को सेकंड पर्सन, ज़मीर Gayeb को थर्ड पर्सन। ज़मीर Mutakallim बोलने वाला व्यक्ति जो फर्स्ट पर्सन होता है, खुद के नाम की जगह जो लफ्ज़ यूज़ करता है उसको ज़मीर Mutakallim कहते हैं। Zameer Hazir सेकंड पर्सन को कहते हैं, यानी कि जो सुनने वाला व्यक्ति है, जो Hazir है, जो हमारी बात को सुन रहा है, उसके नाम के बदले जो लफ्ज़ यूज़ होता है उसको Hazir कहते हैं। और Zameer Gayeb थर्ड पर्सन को कहते हैं, यानी कि जो व्यक्ति यहाँ पर मौजूद नहीं है, Gayeb है, जिसके बारे में बात की जा रही है, उसके नाम की जगह जो लफ्ज़ यूज़ किया जाएगा उसको Gayeb कहेंगे, ठीक है। तो ये Zameer shakhsi हो गया, I hope आप लोग को समझ में आ गया होगा। दूसरा है Zameer istifhami। Zameer istifhami उस तरह के ज़मीर को कहते हैं जिससे हमें पता चले कि हाँ सवाल पूछा जा रहा है, यानी कि जिस लफ्ज़ के ज़रिए हम लोग क्वेश्चन करें, सवाल करें, उस लफ्ज़ को कहा जाता है Zameer istifhami। जैसे कि कौन आया है, कौन आया है, यानी कि जो कौन लफ्ज़ है ये सवाल को ज़ाहिर कर रहा है, यानी कि इस लफ्ज़ के ज़रिए हम लोग सवाल पूछ रहे हैं। इस्तिफ़हामी का मतलब ही होता है सवाल करना, ठीक है। तो कौन, कौन आया है, यानी कि सवाल पूछा जा रहा है ना इस लफ्ज़ के ज़रिए, तो ये कौन लफ्ज़ क्या कहलाएगा, Zameer istifhami कहलाएगा। क्या हुआ, तो क्या, क्यों, कैसे, ठीक है, ये सभी लफ्ज़ Zameer istifhami कहलाता है। आगे बढ़ते हैं, तीसरा जो टाइप है वो है ज़मीर इशारी। नाम से ही क्लियर है इशारी, यानी कि जिस लफ्ज़ के ज़रिए इशारा किया जाए उस लफ्ज़ को कहते हैं ज़मीर इशारी। जैसे कि वह और यह, मतलब इशारा जो है ना वो दो तरीके से हो सकता है, या तो हम लोग दूर के लिए इशारा करेंगे, नहीं तो नज़दीक के लिए इशारा करेंगे। नज़दीक का इशारा करना हो तो हम लोग यह लफ्ज़ का यूज़ करते हैं कि ये जो मार्कर है ले जाकर रख दो, ठीक है। तो नज़दीक के इशारा करने के लिए यह लफ्ज़ यूज़ होता है और दूर का इशारा करने के लिए वह लफ्ज़ यूज़ होता है कि वह जो कलम रखा है उसे लेकर आओ, ठीक है। तो वह और यह Zameer इशारी कहलाएगा। उसी तरीके से चौथा जो टाइप है वो है Zameer mausuli। Zameer mausuli उस तरह के ज़मीर को कहते हैं, मतलब उस तरह के लफ्ज़ को कहते हैं जिसको पूरा होने के लिए साथ वाले जुमले की ज़रूरत पड़े। जैसे कि जिसने मेरी कलम चुराई है, उसके बाद से मैं ना बोलूँ तो फिर आगे का बात, आगे का मानी समझ, मतलब इस पूरे सेंटेंस का मानी नहीं समझ में आएगा। जिसने मेरी कलम चुराई है उसके बाद से क्या, उसके बाद से आगे अगले वाला सेंटेंस बोलना ज़रूरी है। जब तक मैं अगले वाला सेंटेंस नहीं बोलूँगी, अगला वाला जुमला नहीं बोलूँगी, तब तक मानी समझ में नहीं आएगा। तो अगर मैं बोल दी कि जिसने मेरी कलम चुराई है वो मुझे वापस करो, तो अब यहाँ पर फाइनली समझ में आ गया कि हाँ मैं बोलना क्या चाहती हूँ कि जिसने मेरी कलम चुराई है वो मेरी कलम को वापस करो, ठीक है। तो जिसने जो कुछ, जो कुछ तुम्हारे पास मौजूद है, और उसके बाद से मैं ना बोलूँ, तो फिर आप लोग मानी पूरा होने के लिए अगले सेंटेंस का इंतज़ार करेंगे कि हाँ अगला सेंटेंस मैं कब बोलूँ, कब जुमला बोलूँ, ठीक है। तो अगर मैं बोल दूँ कि जो कुछ तुम्हारे पास मौजूद है वो तुम मुझे दे दो, ठीक है, तो यहाँ पर मानी समझ में आ गया अगला जुमला बोलने की वजह से। तो जिसने जो कुछ, ठीक है, ये सभी क्या कहलाएगा, Zameer mausuli कहलाएगा। उसी तरीके से लास्ट जो टाइप है Ism zameer की वो है ज़मीर तनकीरी। ज़मीर तनकीरी उस तरह के ज़मीर को कहते हैं जो गैर मुअय्यन शख्स के लिए इस्तेमाल हो, यानी कि जिस शख्स को आप जानते नहीं हैं, अगर उसके लिए जो लफ्ज़ यूज़ किया जाएगा ना, उस लफ्ज़ को कहा जाता है ज़मीर तनकीरी। मान लीजिए आपके घर पर, आपके दरवाजे पर कोई आया है, ठीक है, तो आप जाकर दरवाज़ा खोलते हैं और मतलब वो मान लीजिए दरवाज़ा खटखटाता है, तो आपकी मम्मी बोलती है कि जाकर दरवाज़ा खोलो, देखो कौन आया है। तो आप जाकर दरवाज़ा खोलते हैं तो देखते हैं कि कोई आया है, मतलब जिस जिस शख्स को आप नहीं जानते हैं, ठीक है, मतलब वो शख्स मौजूद है, मतलब आप उस शख्स को नहीं जानते हैं कि वो कौन है, ठीक है, यानी कि वो शख्स आपके लिए गैर है। तो आप क्या करेंगे, आपकी मम्मी पूछेगी कि कौन आया है, तो आप बताएंगे ना कि कोई आया है, ठीक है। तो कोई, ये जो कोई लफ्ज़ है ये गैर आदमी के लिए, गैर शख्स के लिए यूज़ हो रहा है जिसको आप नहीं जानते हैं। तो कोई ये जो लफ्ज़ है क्या कहलाएगा, ज़मीर तनकीरी, जो गैर मुअय्यन शख्स के लिए इस्तेमाल हो, ठीक है। उसी तरीके से कुछ, बाज़, ठीक है, तो ये सभी लफ्ज़ क्या कहलाएगा, ज़मीर तनकीरी कहलाएगा। I hope आप लोगों को ये पांचों टाइप समझ में आ गया होगा। और यहाँ पर फाइनली Ism zameer कंप्लीट होता है। Ism alam की पांचों किस्मों को समझकर हम लोग Ism alam को कंप्लीट कर लिए, Ism zameer की पांचों टाइप को समझकर हम लोग Ism zameer को कंप्लीट कर लिए। अब लास्ट बचा हुआ है, ज़रा Ism nakrah के बारे में समझ लेते हैं। Ism nakrah जिसको कॉमन नाउन कहते हैं, जिससे पूरी जाति का बोध हो। आप लोग को ऑलरेडी इसके पहले वाले वीडियो में बता चुकी हूँ, अगर आप लोग इसका पहला वाला वीडियो नहीं देखे हैं तो ज़रूर देख लीजिए। इसके पहले वाले वीडियो में इस्म मारफा और Ism nakrah को बहुत ही बेहतरीन अंदाज में समझाई थी, ठीक है। तो Ism nakrah कॉमन नाम को कहते हैं जिससे पूरी जाति का बोध हो। जैसे कि मैं सिर्फ कह दी नदी, तो नदी में तो सभी तरह की नदियाँ आ जाएंगी, नदी की पूरी जाति आ जाएगी, मैं कोई स्पेशल नदी का नाम नहीं ली। तो नदी ये जो लफ्ज़ है इससे पूरी जाति का बोध हो रहा है, ये एक कॉमन नाम है, तो नदी क्या कहलाएगा, Ism nakrah कहलाएगा। लेकिन मैं गंगा नदी बोल दी तो गंगा नदी यहाँ पर एक स्पेशल नदी का नाम ले ली गंगा, तो गंगा नदी ही वो हो जाएगा इस्म मारफा, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग ज़रा Ism nakrah की पांच किस्मों को समझ लेते हैं। Ism nakrah के पांच टाइप है, पांच किस्में हैं, याद रखिएगा। क्वेश्चन यहाँ से इस तरह से पूछा जा सकता है कि Ism nakrah की कितनी किस्में हैं। ऑप्शन में दिया रहेगा पाँच, जिस भी ऑप्शन में दिखाई दे उसको क्या करना है, जी हाँ, धीरे से टिक करना है, ठीक है। ज़्यादा हड़बड़ी में टिक करना नहीं है क्योंकि हड़बड़ी में गड़बड़ी हो जाती है, ठीक है। तो Ism nakrah की पांचों टाइप को हम लोग यहाँ पर समझते हैं और उसके बाद से Ism nakrah भी कंप्लीट हो जाने वाला है, ठीक है। वीडियो लंबा हो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है, चीज़ें आप लोगों के माइंड में फिट होनी चाहिए, ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। और इसी वजह से मैं आप लोगों को लगातार हर एक पॉइंट को एकदम डीपली पढ़ाते चलती हूँ और इसी वजह से आप लोग वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर अंत तक बिना स्किप किए देखिएगा। मैं क्यों कहती हूँ कि बिना स्किप किए, हो सकता है कि जहाँ पर आप लोग स्किप कर रहे हों वहाँ पर मैं सबसे इम्पॉर्टेंट बात बता रही हूँ, इस वजह से आप लोग बिना स्किप किए स्टार्टिंग से लेकर अंत तक पूरा कंप्लीट वीडियो को देखिए ताकि कंप्लीट आप लोगों को टॉपिक समझ में आ जाए और कंप्लीट आप लोगों के माइंड में सारा टॉपिक फिट हो जाए, ठीक है। तो चलिए समझते हैं Ism nakrah की। बीच में अगर आप लोगों को मतलब थोड़ा बोरिंग टाइप का फील हो रहा है, मतलब पढ़ते पढ़ते उब गए हैं, तो थोड़ा पाँच मिनट का ब्रेक ले लीजिए, थोड़ा सा पानी पी लीजिए, पाँच दस मिनट घूम लीजिए और फिर जहाँ से वीडियो को स्टॉप किए थे वहीं से आप लोग क्या कीजिए, स्टार्टिंग मतलब यहाँ से आप लोग स्टार्ट करके देखने लग जाइए। मतलब अगर आप लोगों को लग रहा है कि हाँ उब गए हैं पढ़ते पढ़ते, अब थोड़ा सा ब्रेक ले लेना चाहिए, तो बस वहीं पर वीडियो को स्टॉप कर दीजिए और थोड़ा सा पानी ले पानी पीकर और उसके बाद से थोड़ा सा घूम लीजिए पाँच दस मिनट और उसके बाद से फिर से आप लोग वहीं से वीडियो को प्ले कर कर कंटिन्यू पढ़ाई कीजिए, ठीक है। इस तरह से होता है। चलिए बढ़ते हैं Ism nakrah की पांचों किस्मों को समझते हैं। Ism nakrah का पांच किस्म मैं यहाँ पर लिख दी हूँ। पहला है Ism mokabbar, दूसरा Ism mosaggar, तीसरा Ism alah, चौथा Ism saut और पांचवा है Ism zarf. इसमें इस Ism saut को कुछ लोग Ism saut भी पढ़ते हैं, कुछ लोग Ism saut भी पढ़ते हैं, हालांकि आप लोग इसको Ism saut ही पढ़िएगा। तो Ism nakrah यानी कि कॉमन नाउन के पांच टाइप को मैं यहाँ पर लिख दी हूँ। पहला क्या है, Ism mokabbar, दूसरा है Ism mosaggar, तीसरा है Ism alah, चौथा है Ism saut और पांचवा है Ism zarf. एक एक करके समझते हैं हम लोग। मुकब्बर का मतलब होता है बड़ा किया हुआ और मुसग्गर का मतलब होता है छोटा किया हुआ। यानी कि सबसे पहले इसमें मुकब्बर को समझिए। मुकब्बर का माने क्या, बड़ा किया हुआ, यानी कि जिस नाम से, जिस लफ्ज़ से हमें बड़ापन जाहिर हो उस लफ्ज़ को कहा जाता है Ism mokabbar. जैसे कि मकड़ा, मकड़ी की जगह मकड़ा बोला जाए तो ऐसा लग रहा है ना कि मकड़ी मकड़ा से बड़ा है, यानी कि यहाँ पर बड़ापन जाहिर हो रहा है मकड़ा बोलने की वजह से। तो मकड़ा ये जो लफ्ज़ है इससे बड़ापन जाहिर हो रहा है, इस वजह से इस लफ्ज़ को क्या कहेंगे, Ism mokabbar कहेंगे। उसी तरीके से बात मक और उसके बाद से मकड़ी क्या है, जिससे छोटापन जाहिर हो रहा है। अब मकड़ा की जगह मकड़ी बोला जाए तो मकड़ी पता चल रहा है ना कि हम मकड़ा से छोटी है मकड़ी, यानी कि यहाँ पर मकड़ी लफ्ज़ बोलने से छोटापन जाहिर हो रहा है, इसी वजह से मकड़ी इस लफ्ज़ को क्या कहेंगे, Ism mosaggar कहेंगे। मुसग्गर का मानी होता है छोटा किया हुआ। तो जिससे बड़ापन जाहिर हो उसको Ism mokabbar और जिससे छोटापन जाहिर हो उसको कहते हैं हम लोग Ism mosaggar, ठीक है। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो मकड़ा हो गया Ism mokabbar और मकड़ी हो गई Ism mosaggar, ठीक है। उसी तरीके से बात ये लफ्ज़ है, सुने होंगे बातचीत होती है तो आप लोग जानते होंगे। बात ये जो लफ्ज़ है ये Ism mosaggar कहलाएगा। और जब बात को बात करते करते बड़ा बना दिया जाता है, यानी कि बात का क्या किया जाता है, बतंगड़ बना दिया जाता है, तो बतंगड़ का माने क्या, बात को बड़ा बना देना। तो बतंगड़, इससे बड़ापन जाहिर हो रहा है, तो बतंगड़ इस लफ्ज़ को क्या कहेंगे, Ism mokabbar कहेंगे। लेकिन बात क्या हो जाएगा, Ism mosaggar होगा, यानी कि बात हो गई छोटी सी बात, अब बात को खींचते खींचते लंबा चौड़ा करके, ठीक है, खींचते खींचते बड़ा बना दिया जाए, यानी कि बात का बतंगड़ बना दिया जाए, तो बतंगड़ हो जाएगा Ism mokabbar. I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। उसी तरीके से बाल्टा और बाल्टी, बाल्टी लग रहा है कि हाँ छोटा है, यानी कि बाल्टी से छोटापन ज़ाहिर हो रहा है, तो बाल्टी को कहेंगे मुसग्गर, और बाल्टा से बड़ापन ज़ाहिर हो रहा है तो बाल्टा, ठीक है, बाल्टा क्या हो जाएगा, बाल्टा हो जाएगा Ism mokabbar. उसी तरीके से बाग और बागीचा, बागीचा बोलने से लग रहा है ना कि बागीचा बाग से छोटा है, यानी कि बागीचा से छोटापन ज़ाहिर हो रहा है, तो बागीचा को कहेंगे Ism mosaggar और बाग को कहेंगे Ism mokabbar. उसी तरीके से दर है तो दर हो जाएगा Ism mokabbar और दरीचा हो जाएगा Ism mosaggar. उसी तरीके संदूक, संदूक, संदूक हो जाएगा Ism mokabbar और संदूकचा हो जाएगा Ism mosaggar, ठीक है। पगड़ी हो जाएगा Ism mosaggar और पगड़ हो जाएगा Ism mokabbar, ठीक है। पगड़ का मतलब जो होता है बहुत बड़ा पगड़, राजस्थान में बहुत बड़ा बड़ा पगड़ इस तरह बांधता है लोग, एकदम बहुत बड़ा बड़ा दिखता है, तो वो हो गया पगड़। तो पगड़ से बड़ापन जाहिर हो रहा है ना, तो पगड़ कहलाएगा Ism mokabbar. और पगड़ी एक छोटा सा पगड़ी होता है तो वो पगड़ी कहलाएगा Ism mosaggar. I hope आप लोगों को मुकब्बर और मुसग्गर समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं, तीसरा टाइप को समझते हैं। तीसरा टाइप है Ism alah, ठीक है, यानी कि जिस नाम से औज़ार या फिर हथियार का होना ज़ाहिर हो, उस तरह को के लफ्ज़ को कहते हैं हम लोग Ism alah, यानी कि औज़ार या फिर हथियार के नाम को कहते हैं हम लोग Ism alah। जैसे कि चाकू हो गया, ये औज़ार का भी काम करता है और हथियार का भी काम करता है। औज़ार इससे हम लोग काम लेते हैं और कहीं कहीं ये डिफेंस के लिए भी यूज़ होता है, हथियार के तौर पर भी चाकू यूज़ यूज़ किया जाता है। तो चाकू जो है ना औज़ार हथियार दोनों का काम करता है। उसी तरीके से हथौड़ी, ये क्या है, औज़ार है। कैंची, थर्मामीटर, ठीक है, तलवार, जिससे औज़ार या फिर हथियार का होना पता चले उसको कहते हैं हम लोग Ism alah, ठीक है। चौथा जो टाइप है Ism nakrah की वो है Ism saut। Ism saut जिस नाम से आवाज़ का होना पता चले, यानी कि आवाज़ों के नाम को हम लोग क्या कहते हैं, Ism saut कहते हैं। म्याऊं म्याऊं, टप टप, साय साय, काएँ काएँ, कोको, भों भों, ये सभी आवाज़ के नाम हैं। तो आवाज़ के नाम क्या कहलाते हैं, Ism saut कहलाते हैं। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। क्वेश्चन इसी तरीके से पूछा जाएगा कि मुंदरजा ज़ैल में से कौन मुकब Ism mokabbar है, मुंदरजा ज़ैल में से कौन Ism mosaggar है, या फिर Ism alah की पहचान कीजिए, मुंदरजा ज़ैल में से Ism alah की पहचान कीजिए, ठीक है। या फिर कोई एक लफ्ज़ उठा देगा, कहेगा कि अस्पताल, अस्पताल मुंदरजा ज़ैल में से क्या है। ऑप्शन ए में दिया रहेगा Ism mokabbar, बी में दिया रहेगा Ism alah, सी में दिया रहेगा Ism saut और डी में दिया रहेगा Ism zarf। तो अस्पताल समझिए यहाँ पर। Ism zarf जो है ना, Ism zarf किसी जगह या फिर वक्त के नाम को कहते हैं। जगह और वक्त का नाम Ism zarf कहलाता है। जैसे कि स्कूल, ये जगह का नाम है ना, तो स्कूल क्या कहलाएगा, Ism zarf कहलाएगा। अस्पताल, अस्पताल जगह का नाम है तो अस्पताल क्या कहलाएगा, Ism zarf कहलाएगा। उसी तरह सुबह वक्त का नाम है, शाम वक्त का नाम है, तो सुबह शाम ये सब क्या कहलाएगा, Ism zarf कहलाएगा। यानी कि स्कूल हो गया, अस्पताल हो गया, ठीक है, और उसके बाद से ईदगाह हो गया, मतलब कोई भी जगह का नाम या फिर कोई भी वक्त का नाम, सुबह शाम दोपहर, क्या कहलाता है, Ism zarf कहलाता है। क्योंकि इसमें दो टॉपिक आ रहे हैं, जगह और वक्त, तो इसी वजह से Ism zarf को ना दो टाइप में बांटा गया है, Ism zarf ज़मा और Ism zarf मका। Ism zarf ज़मा कहते हैं सिर्फ वक्त के नाम को, सुबह शाम दोपहर, ये वक्त का नाम कहलाता है Ism zarf ज़मा। और Ism zarf मका कहते हैं सिर्फ जगह के नाम को, जैसे कि स्कूल, अस्पताल, ईदगाह, बंदरगाह, ठीक है, तो जगह के नाम को Ism zarf मका कहते हैं। Ism zarf जगह और वक्त दोनों के नाम को कहते हैं Ism zarf, और इसी वजह से Ism zarf को दो टाइप में डिवाइड किया गया, Ism zarf ज़मा और Ism zarf मका। ज़मा वक्त के नाम को और मका जगह के नाम को, ठीक है। तो Ism zarf के दो टाइप है, याद रखिएगा, Ism zarf ज़मा और Ism zarf मका। हालांकि इसे क्वेश्चन नहीं पूछा जाता है, सिर्फ पूछा जाएगा कि मुंदरजा ज़ैल में से Ism zarf कौन है, या फिर कोई भी एक टॉपिक दे, कोई भी एक लफ्ज़ उठा कर देगा, शाम, बताइए शाम मुंदरजा ज़ैल में से क्या है, ऑप्शन में दिया रहेगा Ism zarf. जिस भी ऑप्शन में दिखाई दे उसको धीरे से क्या करना है, जी हाँ, टिक कर देना है धीरे से। तो फाइनली यहाँ पर हम लोग तीनों टॉपिक के बारे में एक एक करके सिलसिलेवार तरीके से हौले हौले कंप्लीट कर लिए। Ism alam, Ism zameer और Ism nakrah, तीनों के बारे में, तीनों के पाँच पाँच जो है ना टाइप थे, पाँच पाँच टाइप को समझते हुए तीनों टॉपिक को कम्प्लीटली हम लोग ख़त्म कर चुके हैं। एकदम पूरा कंप्लीट आप लोगों के माइंड में फिट हो गया होगा। कैसा रहा आज का ये क्लास, जो कुछ भी आप लोगों को समझाया गया है अगर समझ में आया है तो इस बात पर लाइक तो बनता है, फटाफट लाइक कर दे। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, हमारे वीडियोस को पहली बार देख रहे हैं, तो मैं बार बार कहती हूँ कि मेक श्योर कि आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लिए हों। चैनल को अगर आप लोग पहले से सब्सक्राइब करके रखे हैं तो वीडियो को आप लोग को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद आप लोग कभी-कभी नोटिफिकेशन बेल ऑन नहीं करते हैं, जिसकी वजह से वीडियो तो अपलोड होता है लेकिन नोटिफिकेशन आप तक नहीं पहुंचता है। तो मेक श्योर कि आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लिए हों, ऑल पर क्लिक कर लिए हों, ठीक है। नोटिफिकेशन बेल जब आप लोग ऑन कर लेंगे तो जब भी वीडियो अपलोड होगा उसका नोटिफिकेशन तुरंत आप तक पहुँचेगा, ठीक है। तो सब्सक्राइब करके उसके बाद से आप लोग को वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। आज के इस वीडियो को आप लोग कंप्लीट समझ लीजिए, समझ लिए और हर एक टॉपिक को समझ लेने के बाद इससे आप इस वीडियो का आप लोग लाभ उठा लिए। तो ज़रूरी ये है कि आप लोग इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि दूसरे लोग भी इस वीडियो का लाभ उठा सकें, ठीक है। तो आज के इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके शेयर करना है, सबसे इंपॉर्टेंट वीडियो था और इससे बहुत सारे क्वेश्चन आप लोग के एग्जाम में पूछे जाते हैं, ये याद रखिएगा, ठीक है।
इंपॉर्टेंट समझते हुए ये सारे टॉपिक को एक ही वीडियो में कंप्लीट कराई हूँ। ये हर एक टॉपिक से क्वेश्चन पूछा जाएगा, ये आप लोग अपने माइंड में फिट कर लीजिएगा, इसको कभी नहीं भूलना है, ठीक है। हर एक टॉपिक से क्वेश्चन पूछा जाएगा, जब क्वेश्चन पूछा जाएगा ना तब आप लोगों को हमारी याद आएगी कि हाँ मैम सही बोल रही थी, जब आप लोग क्वेश्चन का आंसर लिख रहे होंगे तो। तो फाइनली सारा टॉपिक कंप्लीट हो गया। और अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत ही नहीं है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। हालांकि इसका पीडीएफ भी टेलीग्राम पर अपलोड कर दिया जाएगा, तो ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। तो चलिए आज के इस वीडियो को हम लोग यहीं पर एंड करते हैं। आज के इस वीडियो में हम लोग इतने सारे टॉपिक को कंप्लीट किए, थोड़ा सा ये लंबा भी क्लास हो गया लेकिन उससे फ़र्क नहीं पड़ता है, चीज़ें आप लोगों के लिए समझना ज़रूरी है। अब इसके नेक्स्ट वीडियो को आप लोग इंतज़ार कीजिए, इसके अगले वाले टॉपिक को आप लोगों को पढ़ाया जाएगा। अब देखिए आगे आप लोग क्या पढ़ेंगे, लेकिन जो कुछ भी पढ़ाया जाएगा वो आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट ही होगा, क्योंकि जिस जिस टॉपिक से क्वेश्चन पूछे जाते हैं वही इंपॉर्टेंट टॉपिक आप लोग को पढ़ाए जा रहे हैं, ठीक है। तो आप लोग बस इंतज़ार कीजिए, बहुत जल्द इसका नेक्स्ट वीडियो आने वाला है। तब तक के लिए मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ। बाय बाय, टेक केयर। फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।